तो बच्चों प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2 का क्वेश्चन नंबर 8 हम करने जा रहे हैं। तो समय पहले हम क्वेश्चन लिख लेंगे। Three x square minus two root six x plus two is equal to zero. अब आपको हमने बताया था कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उसको मल्टीप्लाई करना है टू से, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, तो हमें मिल गया सिक्स। अब सिक्स के दो ऐसे फैक्टर्स मालूम करने हैं कि अगर उनका हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो सिक्स मिलना चाहिए और उनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन करेंगे तो हमें मिलना चाहिए माइनस टू रूट सिक्स। तो फैक्टर्स होने चाहिए अंडर रूट सिक्स और अंडर रूट सिक्स। अब चूंकि माइनस टू रूट सिक्स होना है, इस वजह से मैं क्या करता हूँ, इसको माइनस साइन लगाता हूँ। अब हम दोनों कंडीशन फुलफिल हो रहे हैं क्या देखेंगे। तो समय पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस रूट सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस रूट सिक्स से, तो देखिए आपको मिल जा रहा है सिक्स। और उसी तरह दूसरी कंडीशन देखेंगे, minus root six minus root six, तो ये मिलकर बन गया है minus two root six. Okay student, तो ये कंडीशन फुलफिल हो चुके हैं। तो हम क्या करेंगे, three x square as it is लिखेंगे और plus root two as it is लिखेंगे इज इक्वल टू जीरो। अब ये minus two root six x की जगह पर हम लिखेंगे माइनस रूट सिक्स एक्स और माइनस रूट सिक्स एक्स। अब देखिए हमें इनके जोड़ियां लगाना है, तो ये पहली जोड़ी हो गई और ये दूसरी जोड़ी हो गई। अब हमें कॉमन निकालना है, तो इसको हम बहुत ही सिंपल करेंगे कि आपको कॉमन निकालने का मेथड समझ में आए। थ्री को हम लिखेंगे root three into root three. Okay student, x square को हम लिखेंगे एक्स इंटू एक्स। देखिए रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करें तो थ्री मिल रहा है, एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करें तो एक्स स्क्वायर मिल रहा है। माइनस रूट सिक्स को हम लिख सकते हैं minus root three into root two. देखिए रूट थ्री को रूट टू से मल्टीप्लाई करें तो आपको मिल गया रूट सिक्स, एक्स का एक्स। अब इसी तरह इस रूट सिक्स को भी हम इस तरह लिख सकते हैं minus root three into root two into x plus, अब इस टू को हम लिखेंगे रूट टू इंटू रूट। इससे आपको कॉमन निकालने में बहुत ज्यादा आसानी होने वाली है स्टूडेंट। अब आप इस इक्वेशन को ऑब्जर्व करो, क्या कॉमन निकाला जा सकता है। देखिए समय पहले इस पार्ट के अंदर हम कॉमन निकालेंगे। देखिए रूट थ्री यहाँ पर भी है, रूट थ्री यहाँ पर भी है, तो हम रूट थ्री को कॉमन निकालेंगे। एक्स यहाँ पर भी है और एक्स यहाँ पर भी है, तो हम एक्स को कॉमन निकालेंगे। अब ब्रैकेट के अंदर क्या बच गया बच्चों, यहाँ पर बच रहा है रूट थ्री, यहाँ पर बच गया है एक्स माइनस साइन और यहाँ पर बच गया है रूट टू। ओके, अब हम इस वाले पार्ट में कॉमन निकालेंगे। देखिए यहाँ पर रूट टू है, यहाँ पर रूट टू है, तो हम रूट टू कॉमन निकाल लेंगे। अब और कोई चीज यहाँ पर कॉमन नहीं है, इस वजह से हम यहाँ पर माइनस साइन लेते हैं, माइनस रूट टू। अब ब्रैकेट में क्या बच जाएगा, यहाँ से बच जाएगा रूट थ्री x और ये प्लस और ये माइनस विल बिकम माइनस और यहाँ से बच गया root two is equal to zero. Okay, clear है यहाँ तक स्टूडेंट? पहली ब्रैकेट में भी root three x minus root two मिल गया और दूसरी ब्रैकेट में भी root three x minus root two मिल गया। तो फिर से हम इसको कॉमन निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा root three x minus root two और इधर क्या बच गया, यहाँ से बच गया root three x minus root two is equal to zero. अब ये हो जाएगा student root three x minus root two is equal to zero और root three x minus root two is equal to zero, यानी कि दो लीनियर इक्वेशन हमें मिल गए। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, root three x is equal to minus root two जब इधर आ जाएगा तो प्लस रूट टू हो जाएगा, then x is equal to root two upon root three. इधर वाले इक्वेशन भी सॉल्व करेंगे, सेम मेथड रहेगा, root three x minus root two जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा plus root two, then x is equal to root two upon root three. और फाइनल आंसर आप लिख लेंगे, आप लिखेंगे root two upon root three comma root two upon root three are the roots of given quadratic equation. हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन का सोल्यूशन समझ में आया होगा। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है two m m minus twenty four is equal to fifty. अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो मैं पहले मैं क्वेश्चन लिखता हूँ two m into bracket m minus twenty four is equal to fifty. अब इस इक्वेशन को थोड़ा सा हम सिंपल करते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, इस टू को इक्वल टू साइन के इधर लेकर आता हूँ। तो यहाँ पर बच गया बच्चों m m minus twenty four as it is is equal to fifty, और ये टू जब यहाँ पर आ जाएगा तो ये इसके अपॉन में आ जाएगा, अपॉन टू। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे एम को एम से तो मिल जाएगा एम स्क्वायर, और एम को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus twenty four m is equal to two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, तो आपको मिल गया ट्वेंटी फाइव। चलिए फर्दर इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा m square minus twenty four m, इस ट्वेंटी फाइव को इधर लेकर आइए, ये हो गया minus twenty five is equal to zero. अब आपको क्या करना है, माइनस ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स निकालने हैं। तो माइनस ट्वेंटी फाइव के फैक्टर्स हम निकालेंगे बच्चों, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा। आप देखो माइनस ट्वेंटी फोर होना, तो इस वजह से मैं क्या करता हूँ ट्वेंटी फाइव को माइनस साइन लगाता हूँ। अब इसके आगे का प्रोसीजर आपको मालूम है। अभी हमें दूसरे क्वेश्चन भी करना है, तो ये क्वेश्चन हम यहाँ से लेकर आगे तक आप सॉल्व करेंगे और कमेंट के जरिए आप हमें बताएंगे कि आपके आंसर करेक्ट आए हैं या नहीं आए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही सिंपल है, तो सब में पहले क्वेश्चन लिख लेंगे twenty five m square is equal to nine. Okay, तो मैं क्या करता हूँ ट्वेंटी फाइव को हम इधर लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा m square is equal to nine upon twenty five. Okay, अब स्क्वायर रूट लेना है तो हम लिखेंगे टेकिंग स्क्वायर रूट, तो एम स्क्वायर का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा एम, और नाइन का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा थ्री, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव। लेकिन यहाँ पर लेना है प्लस और माइनस, प्लस और माइनस क्यों लेना है, इसका इसका रीजन हमने हमारे पिछले वीडियोस के अंदर आपको बताया है, आप हमारे पिछले वीडियोस देख सकते हैं। फिर भी हम एक मरतबा एक्सप्लेन कर देंगे कि थ्री का अगर स्क्वायर करते हैं तो आपको मिलता है नाइन और माइनस थ्री का भी स्क्वायर करते हैं तो आपको मिलता है नाइन। इस वजह से हमने प्लस और माइनस साइन ले लिए हैं। तो ये हो जाएगा m is equal to three by five एक मरतबा प्लस के साथ और m is equal to minus three upon five. Okay, अब फाइनल आंसर लिख लेंगे student, three upon five comma minus three upon five are roots of given quadratic equation. Okay, let's move to the next question. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11 है, सॉल्व एग्जांपल नंबर 3 के जैसा है जो कि हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था, अभी भी हम सॉल्व करेंगे। तो ये question is seven m square is equal to twenty one m. तो ट्वेंटी वन एम को अब इधर लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा seven m square minus twenty one m is equal to zero. अब देखिए सेवन एम स्क्वायर और माइनस ट्वेंटी वन एम में हमें कॉमन लेना है, तो आप देखिए सेवन के टेबल में ट्वेंटी वन आता है तो मैं सेवन को कॉमन ले लेता हूं और एम स्क्वायर और एम में हम कॉमन ले लेंगे एम। तो यहाँ पर क्या बच गया स्टूडेंट, यहाँ पर बच गया एम माइनस सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर बच गया minus three is equal to zero. इसको आप लिख सकते हैं seven m is equal to zero और m minus three is equal to zero, then m is equal to zero upon seven हो जाएगा, then m is equal to zero मिलेगा आपको। और इधर वाली इक्वेशन सॉल्व करेंगे, m is equal to minus three will become plus three, तो ये हो जाएगा m is equal to three. Final answer आप लिख लेंगे zero comma three are the roots of given quadratic equation. Understood. चलिए अगला क्वेश्चन ले लेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी बहुत ज्यादा सिंपल है, तो समय पहले क्वेश्चन लिख लेंगे। Question is m square minus eleven is equal to zero, then m square is equal to minus eleven को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस इलेवन। अब हम स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हम लिखेंगे टेकिंग स्क्वायर रूट, ये हो जाएगा एम स्क्वायर का अगर स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिलेगा m, और 11 का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिलेगा प्लस और minus under root eleven. Okay student, तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं m is equal to plus root eleven और m is equal to minus root eleven. Final answer आप लिख लेंगे root eleven comma minus under root 11 are the root of given quadratic equation. We hope that you understood the solutions of these questions. अगर आपको हमारे मेथड समझ में आ रहे हैं, हमारे समझाने का तरीका आपको समझ में आ रहा है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हमें और मोटिवेशन मिले नेक्स्ट वीडियोस बनाने के लिए। इसी तरीके के वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहेंगे। तो हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।